हेलो गूड इवनिंग नमस्कार मैसल्फ गोविन्द स्वागत करता हूँ आप सबका टेक बुकलेट योट्यूब चैनल पे लेट्स स्टार्ट टूडेश निउज दोस्तो आज को जो पहली खबर निकल कारी है वो निकल कारी है कोरोना वारिस को लेकर दोस्तो आपको बता दे कि सुवार को राजी में 31 नए संक्रमित मरीज मिले खूड़ी के साथ 23 जुलो में पहुचा कोरोना संक्रमन अब तक 409 कोरोना पोजितिव दोस्तो आपको बता दे कि सुवार को राजी से 10, लतेहार से 5, सिम्डेगा वा पश्चिमी सिंग्भूम से 3-3, रामगर से 2, गडवा से 2, बोकारो से 2, पूर्वी सिंग्भूम, गुमला, पलामू वा खोटी से 1-1 संगित्धों की रिपोर्ट कोरोना पोजिटिव आई 22 जूले में पहुचा कोरोना वारिस का संक्रमन, सिर्फ साहिव गंच अभी तक है कोरोना मुक्त, सुम्वार को राजी में मिले टोटल 31 कोरोना पोजिटिव मरीज दोस्तों आज की जो दूसरी खबर निकल कारी और वो निकल कारी यह पेट्रोल डीजल के दामों की बढ़ोत्री को लेकर दोस्तों आपको बता दू कि जहारकान में पेट्रोल 2 रुपे और डीजल 4 रुपे मेंगा हो सकता है क्योंकि राजी सरकार पेट्रोल डिजल पर टैक्स बढ़ाने वाली है इससे संबंधित प्रस्ताव को वित इबं वानी जिकार मंत्री डॉक्टर रामिश्वर उराओ ने मंजूरी दे दी है उमीद है कि इस सब्ता के अंत तक सारी परिक्रियाएं पूरी करते हुए नई दरें लागू करती जाएगी प्रस्ताव में दर का संतुलन ऐसा रहेगा कि सरकार को राजस भी आए और पेट्रोल डिजल की कीमतें पडोसी राजियों से अधिक भी ना हो दोस्तो आज की जो तीसरी खबर निकल कर आ रहे है वो निकल कर ये प्रवासी मजदुरों की घरवापसी के कारण गाउं गाउं तक पहुंचा क्रोना वाइरस दोस्तो राज में पहले होट स्पोट में राची को चिन्दित किया गया था लेकिन राची में अब करोना वारेस की रफ्तार धीमी पड़ चुकी है मगर प्रवासी मजदुरों की घरवापसी के साथ ही राज में नई होट स्पोट भी बन गया है खास बात यह है कि अब कोरोना का संक्रमन सहरों से निकल कर गाउं तक पहुँच गया है गड़वा, लातेहार, कोडर्मा, पूर्वी सिंग्भूम जैसे जिलों में मामले कापी तीजी से बढ़ रहे हैं इस्तितिया है कि गड़वा में हर एक सोट टेस्ट में 3.5 मरीज मिल रहे हैं यानि यहां संक्रमन की संगहनता जादा है जबकि पूर्वी सिंग्भूम में हर तीन दिन में केस दोगने हो रहे हैं संक्रमन की इस तेज रफ्तार की वज़े से पूरे राजी की ओसत डबलिंग रेट भी 14.7 दिन से घट कर 25 माई को 8.8 दिन पर आ गई है यानि राज में अब 8.8 दिन में संक्रमन के मामले डबल हो रहे हैं दोस्तो आज की जो चौती खबर निकल कर रहे हैं वो निकल कर रहे हैं राज भानी राजी से दोस्तो राज में कोरोना संक्रमित मरेजों की संख्या में जापा हो रहा है इसमें अब सबसे ज़्यादा मरीज राची से में पिल चुके हैं। सुमवार को सिली में 10 लोगों में कोरना संक्रमन की पुष्टी हुई। इसके बाद राची में कोरना संक्रमीतों की संख्या 156 जा पहुची। सिल्ली में 10 मरीजों में से 9 महारास्ट्रा वा एक हर्याना से 19 माई को लोटा था इन मरीजों को COVID-19 सेंटर में भरती करा दिया गया है दोस्तो आज के जो पांचवी और अम्तिम खब निकलकारिय वो निकलकारिय जारखन वे बौसम बोलेकर जारखन के उत्तर वा दक्षिन पुर्वी जिलों में कुछ स्थानों पर 26 माई को गरज के साथ वरजपात वो हलकी वारिस होने की संभावना है 27 माई को राज के उत्तरी भाग में 28 माई को राज की मध्य उत्तरी पुर्वी और दक्षिन पुर्वी भाग में कुछ स्थानों पर 28 माई को राज के उत्तरी वो मत्य भाग में जबकि 29 माई को राजि के मध्य, उत्तर, पूर्वी वा दर्चिन पूर्वी भाग के जिलों में कुछ स्थानों पर तेज हवा वा गरत के साथ वरजप्रात और हल्की बारिस होने की संभावना है तो दोस्तों ये था आज का टॉप फाइव गिस, आपको वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेर करिए, और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, तो मैं चैनल को सब्सकाइब कर लिए, बेल बेटल को दबाईए, थाइंक यू